नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कुशाग्र जैन। एक बार फिर हम kalaamanch के साथ चर्चा कर रहे हैं प्रागैतिहासिक शैल चित्र पर। प्रागैतिहासिक शैल चित्र होता क्या है, सबसे पहले तो हम इसे समझ लेते हैं। यदि हम प्रागैतिहासिक शैल चित्र की बात करते हैं तो हम प्रागैतिहासिक का अर्थ होता है इतिहास के पहले का वह समय जिसका कोई लिखित इतिहास या साक्ष्य प्राप्त नहीं होते हैं, वह समय जब किसी भी प्रकार की कागज, भाषा या लिपि का अस्तित्व नहीं था। उस समय में लेखन कार्य उस तरीके का नहीं किया गया है। हम आगे देखेंगे तो जानेंगे कि कैसे इस समय के बारे में हमें जानकारी मिलती है। इसीलिए हमें जानना थोड़ा मुश्किल पड़ता है कि इस समय में मानव कैसे रहते थे और किस तरीके से काम करते थे, क्या करते थे। तो ऐसे में इस समय में जो मानव द्वारा बनाए गए पुराने औजार है, हथियार है और इसके अलावा दीवारों पर जो चित्र बनाए गए हैं पुराने, उन सभी को देखकर हमें पता चलता है कि प्रागैतिहासिक मानव किस प्रकार से अपना जीवन यापन करता था। साथ ही चित्रकला और रेखा चित्र जो है वह इस समय के स्थिति को भी बताते हैं, आर्थिक स्थिति को भी बताते हैं। तो ऐसा काफ़ी कुछ जानकारियाँ हमें इससे प्राप्त हो जाती है। अब आप ही समझ लीजिए कि कागज, भाषा या लिपि का आविष्कार नहीं हुआ है, तो ऐसे में मनुष्य को इस समय में जो घटनाएँ हो रही है उसे कहीं ना कहीं तो दस्तावेजीकरण करना है, लिखना है, बताना है, आ, किसी न किसी को अभिव्यक्त करना है। तो वही काम इस समय के मानव ने भी किया है। मानव के प्रारंभिक विकास जो है वो पूरा पाषाण काल है। मतलब पाषाण काल जब मानव पत्थरों का उपयोग करता था, कोई विकास नहीं हुआ था। उसमें भी सबसे पहले पूरा पाषाण काल, जिसे पेलियोलिथिक युग भी कहा जाता है। अब ऐसे में प्रागैतिहासिक चित्रकला द्वारा मानव अपनी भावनाओं और विचारों को व्यक्त करने का सबसे पुराना कला रूप था और मनुष्यों ने गुफाओं की दीवारों को अपने कैनवास के रूप में काम किया है, अपने चित्रण के धरातल के रूप में काम किया है। और ऐसे में वह जहाँ भी रहता था, मतलब कि उसका घर जो गुफाएँ थी, क्योंकि इस टाइम पे निश्चय ही मानव ने मकान नहीं बनाया है, तो वह आकर्षक बन गए, ये भी यहाँ पर देखने को मिलता है। प्रागैतिहासिक काल को भूवैज्ञानिक युग कहा जाता है और इसमें पत्थर के औजार जो है इनको देखा गया और पता लगाया गया प्रारंभ में कि मानव पत्थर के औजार उपयोग करता था। अब यहाँ पर पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, जिसे धातु काल भी आता है बाद में, जब नव पाषाण काल का अंतिम समय जो है वह धातु काल के रूप में देखा जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं भारत में जो प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज है वह सबसे पहले आर्किबोल्ड कार्लाइल महोदय ने की थी अठारह सौ अड़सठ में, और स्पेन के अल्तामीरा में जो चित्र खोजे गए उससे भी 12 साल पहले इन्हें खोज लिया गया था। ये एक बहुत बड़ी बात है। लगभग 79 80 1879 80 के आसपास अल्तामीरा स्पेन में चित्र खोजे गए थे, उससे पहले यहाँ पर खोज लिए गए हैं। यदि हम प्रागैतिहासिक चित्रों की बात करें तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, बिहार, कुमाऊं और उत्तराखंड का जो अल्मोड़ा क्षेत्र है उसमें लाखुदियार, वहाँ से प्राप्त चित्र यहाँ के केंद्र हैं। हम थोड़ा सा और आगे देखेंगे तो एक चित्र बने हैं यहाँ पे, जो इस समय के चित्र है, प्राचीन चित्र है। वह चित्र देख सकते हैं किस प्रकार से ज्यामितीय रूपों से युक्त है, ज्यामितीय अलंकरण से युक्त है। यहाँ पर ज्यामितीय आकारों को देखा जा सकता है। इन्हीं ज्यामितीय आकारों के आधार पर चित्रों का निर्माण किया है। ये हमने एक पुरानी पुस्तक से लिया है। यहाँ पर जो रेफरेंस लिए हैं वह सभी प्रामाणिक पुस्तकों से लिए हुए हैं। यह एक चित्र है जिसमें कि कैसे मानव रहता था उस तरीके की बात को बताया गया है। आ, ऐसे ना ऐसे यदि हम लाखुदियार की बात करते हैं जो कि उत्तराखंड का है, अब यहाँ पर लाखुदियार का अर्थ होता है एक लाख गुफाएँ। लाखुदियार का शाब्दिक अर्थ होता है एक लाख गुफाएँ। यहाँ पर मानव को हाथ से हाथ मिलाकर नृत्य करते हुए बताया गया है और यहाँ पर मानव को कई तरीकों से बताया गया है। जैसे पहला तो है लकीरों के रूप में, दूसरा लकीर मतलब रेखाएँ, दूसरा है जानवरों के रूप में चित्र बनाए गए हैं। अब यहाँ पर जानवर में लंबे थूथन वाला जानवर, लोमड़ी, गिरगिट जैसे अलग अलग आकृतियाँ बनाई गई है। तो वहीं ज्यामितीय आकार सफेद, काले और लाल रंगों से बने हुए लहरदार और आयताकार ज्यामितीय आकार और बिंदुओं का समूह भी यहाँ पर देखने को मिलता है। हम उस समय की बात कर रहे हैं जो ये आज से लगभग पाँच हजार, दस हजार, पंद्रह हजार साल, बीस हजार साल, पचास हजार साल, तीस हजार साल जो बोलते हैं ना पहले, तो ऐसे में हम आज से पाँच हजार साल पहले के समय जो है, जब लिपि का आविष्कार नहीं हुआ था उससे पहले का समय है, पाँच हजार साल के पहले का समय, उसके बारे में देख रहे हैं। और उसके पहले में भी तीन भाग हो जाते हैं, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण, उत्तर पाषाण। तो इन्हीं की बात देख रहे हैं कि कैसे मानव ने क्या कार्य किया है। आंध्र प्रदेश, कर्नाटक में तीन स्थल है, कुपगुल्लू, पिकलीहॉल और टेक्कलकोटा। कुपगुल्लू जो है वो दीर्घकालिक ऐतिहासिक काल, पिकलीहॉल प्रारंभिक ऐतिहासिक काल और टेक्कलकोटा नवपाषाण काल का है, जहाँ पर सफेद रंग में सफेद पृष्ठभूमि पर लाल से और केवल लाल से चित्र बनाए गए हैं, इस तरीके से बनाए गए हैं। तो यहाँ पर बैल, हाथी, सांभर, भेड़, बकरियाँ, घोड़े आदि विविध आकृतियाँ और साथ ही त्रिशूल और वनस्पति आदि का भी चित्रण किया गया है। ये यहाँ की खास बात है, एक स्पेशल बात है। यदि हम और देखें तो इस समय में जबकि मानव पत्थरों का उपयोग करता था, लगभग चालीस हजार साल पहले भी चित्र बनाना इसने शुरू कर दिया था और यही चित्र बारह हजार साल पहले भी बने हैं और सबसे पहले जो चित्र मिले हैं वह लगभग बारह हजार साल पुराने चित्र मिले हैं। भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में है, वहाँ पर भोपाल के पास स्थित है और लगभग 800 गुफाएँ प्राप्त होती है, जिसमें से 500 के करीब में चित्र है। एनसीईआरटी की बुक में 800 गुफाओं के करीब दे रखा है। खैर, मैं आगे जब प्रश्न हल करवाऊंगा तो किस प्रकार से कहाँ पे क्या दे रखा है उस पर भी बात कर लेंगे। इन गुफाओं में सुंदर सुंदर चित्र हैं और इतने सुंदर है कि हम आज भी देखते तो हम आकर्षित हो जाते हैं। शिकार करना, आ, उसके अलावा मानव की जो जीवन की घटनाएँ हैं, जानवरों के साथ संबंध है, बैल, बाइसन, हाथी, जंगली सुअर आदि सभी आकृतियों को भी बनाया गया है। मध्य प्रदेश में हमें कैमूर जो है वहाँ पर उत्तर प्रदेश में और मध्य प्रदेश में विंध्याचल की पहाड़ी में बहुत सारे चित्र मिलते हैं। तो ऐसे में मध्य प्रदेश की विंध्याचल पहाड़ी में जो भीमबेटका है, भोपाल से दूर है, मैंने अभी बताया था, लगभग 800 गुफाओं जिनमें से 500 के चित्र प्राप्त होते हैं। ये मैंने एनसीईआरटी की जो कक्षा 11 की पुस्तक है वहाँ से बताया है। और भीमबेटका में 20 परत पे चित्र मिलते हैं, मतलब ओवरलैप, एक के ऊपर एक चित्र बना है, इस तरीके की बात यहाँ पर देखने को मिलती है। भीमबेटका की गुफाओं की खोज वासुदेव श्रीधर वाकणकर ने उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में की थी। यहाँ पर दैनिक जीवन की घटनाएं, शिकार, नृत्य, संगीत, घोड़ा, हाथी सवार, पशु संघर्ष, शहद एकत्र करना, शरीर को सजाना, घरेलू दृश्य आदि सभी को चित्रित करने का प्रयास किया है। मतलब हम समझ सकते हैं कि कितना बेटर काम मानव ने उस समय पे भी किया है। इतना बेटर काम करना बहुत बड़ी बात हो जाती है। ये थोड़ा सा और आगे हम इसी को देखते हैं। भीमबेटका की चट्टान कला को विभिन्न समूहों में वर्गीकृत किया गया है, मतलब कि शैल चित्रण कला को अलग अलग भागों में बताया गया है। एनसीईआरटी की बुक को ही हम देख रहे हैं कक्षा ग्यारह की। पेलियोलिथिक काल पहले हमने जो देखा था उसमें दूसरी पुस्तक भी काम में ली है, लेकिन जो ये वर्तमान में जो तथ्य बता रहा हूँ मैं, वह एनसीईआरटी की पुस्तक के हैं। तो पेलियोलिथिक काल, पूरा पाषाण काल जो है, वहाँ पर हरे और गहरे लाल रंग के चित्र बनाए गए हैं, जिसमें बाघ, बाइसन, हाथी, गेंडा, जंगली सुअर और मानव आकृति है जो कि लकड़ी के डंडे जैसी पतली है, बनाई गई है। और कुछ वाश पेंटिंग की तरह चित्र भी मिलते हैं, ज्यामितीय चित्र भी मिलते हैं और हरे रंग की नर्तकियों की पेंटिंग भी है, तो वहीं शिकारी की लाल रंग से बनी हुई पेंटिंग भी यहाँ पर देखने को मिलती है। बाद में जो मध्य पाषाण काल आता है उस समय में तो बहुत शानदार काम हुआ है। हाथ के छाप लिए गए हैं, अंगूठे के छाप लिए गए हैं, बिंदु बनाए गए हैं। इसके अलावा चित्रों में अनेक विषय है जिसमें भाले, तीर, धनुष, नुकीले डंडे आदि से संबंधित अनेक चित्र यहाँ पर देखने को मिलते हैं। जानवर मनुष्यों का पीछा करते हुए इस तरीके से बहुत सारे प्राचीन लोग जाल और फंदों का उपयोग करके जानवरों को पकड़ते हुए दिखाए गए हैं। <clears throat> साधारण आभूषण और कपड़े पहने हुए होते थे। कुछ के सिर पर हेडड्रेस और मास्क पहने हुए होते थे। महिलाओं को वस्त्र पहने नग्न रूप में आदि दिखाया गया है। बच्चों को दौड़ते, खेलते, कूदते हुए आदि दर्शाया गया है। यहाँ पर हाथी, बाइसन, भालू, बाघ, हिरण, मृग, तेंदुआ, पेंथर, गेंडा, मेढक, गिरगिट, मछली, गिलहरी, पक्षी आदि सभी को भी चित्रित किया गया है। बहुत बड़ी बात है कि हमें यहाँ पर इतने सारे चित्र देखने को मिल जाते हैं। अब है ताम्र पाषाण काल। अब ताम्र पाषाण काल जो है बाद का काल जिसमें तांबे को काम में लिया गया है। इस समय में भी यहाँ पे बहुत शानदार काम हुआ है। अब यदि भीमबेटका के चित्रों की बात करते हैं तो सफेद, पीला, नारंगी, लाल, बैंगनी, भूरा, हरा और काले जैसे रंग काम में लिए गए हैं, लेकिन लाल और सफेद रंग की यहाँ पर प्रधानता देखने को मिलती है। कैल्सेडनी जो कि हरे रंग से बनता था यहाँ पर देखने को मिलता है। पौधे के जो रेशे है उससे ब्रश बनाया गया है, उसे काम में लिया गया है। और यह चित्र चट्टान की दीवार पर, मतलब दीवार पर बनाए गए हैं, दीवार की चट्टान पर बनाए गए हैं या गुफा की चट्टान पर बनाए गए हैं। लेकिन एक बात है कि इतने पुराने होने पर भी बिगड़े नहीं है। मतलब कि ये पता लग सकता है कि सतह पर जो ऑक्साइड है उसने रासायनिक प्रतिक्रिया की है और जिसके कारण आज भी इस तरीके से है कि ये चित्र बिगड़ते नहीं है, इतने स्पष्ट दिख जाते हैं। एक ये खास बात यहाँ की देखने को मिलती है। भीमबेटका का ये एक चित्र है।
शैलचित्र, जिसमें शिकार करते हुए दृश्य बताया गया है। एक और चित्र हम देखें यहाँ पर, इसमें भी शिकार का बाद नृत्य करते हुए चित्र है, यह भी भीमबेटका है। और एक और चित्र है जो कि भीमबेटका का है, जिसमें भी जंगली जानवर को बताया गया है। ये कुछ लड़ाकू या शिकारी या इस तरीके का दृश्य है, भीमबेटका का ही है ये चित्र भी। आ, उसके अलावा भीमबेटका की एक और पेंटिंग यहाँ पर बताई गई है। यहाँ पर हमने कम से कम और प्रामाणिक बहुत ज़्यादा पुस्तकों को देखा है और उन्हीं पे बात कर रहे हैं। ऐसे में आप परीक्षा में जब रेफरेंस दोगे तो आपको काम आ सकता है। यहाँ पर केव पेंटिंग का ही चित्र है। इसमें भी लाल कलर के लाल खनिज रंगों से बना हुआ चित्र है। एक और है पंचमढ़ी जो कि मध्य प्रदेश में है, जिसमें भी गुफा पाई जाती है। और यहाँ पर पाँच पांडव जो है उन्होंने समय बिताया था, ऐसी जानकारी मिलती है, मतलब कि अनुमान लगाया जाता है। इसके अलावा मिर्जापुर जो है, मिर्जापुर में हाथी का दृश्य जो है, शिकार का दृश्य है जो यहाँ पर बताया गया है। इसके अलावा कैमूर की पहाड़ी जो मिर्जापुर है वहाँ का ये दृश्य है। लिखुनिया, बलदरिया आदि अनेक जगह हैं जहाँ पर चित्र बने हुए, लगभग ढाई सौ गुफा बताई गई है। ये N I O S National Institute of Open School का ऑथेंटिक है, सरकारी पुस्तक है, इसका मतलब ऑथेंटिक है और यही प्रूफ है। अब ये पंचमढ़ी का चित्र है, इसमें भी कुछ इसी तरीके से बताया गया है कि कैसे गाय जा रही है या इस तरीके का एक दृश्य बताया है। यदि हम प्रागैतिहासिक कला की बात करते हैं तो पहले भी कह चुके हूँ कि सफ़ेद, पीला, नारंगी, लाल, बैंगनी, भूरा, हरा और काला जैसे रंग प्रयोग लिए जाते थे, लेकिन सफ़ेद और लाल इनके पसंदीदा रंग थे। इन्होंने खनिज को एवं चट्टानों को, प्रकृति की वस्तुओं को पीस कर रंग बनाया है और सफ़ेद रंग चूने से प्राप्त किया जाता था, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। पशु की वसा को मिलाया जाता था, इस बात को हमें ध्यान रखना है रंगों में। इसके अलावा ब्रश से जो है ब्रश वह पौधे के रेशे से बनाए जाते थे। यह माना जाता है कि ये रंग हजारों वर्षों तक क्यों रहे हैं, क्योंकि ऑक्साइड जो है वह क्रिया नहीं कर पाया। मतलब पहले भी बता चुका हूँ, रंगों की स्थिरता बहुत एक बड़ी बात हो जाती है। चित्रकला दोनों प्रकार की गुफाओं में देखने को मिलती है, एक तो जहाँ पे मनुष्य रहता था और दूसरा नहीं रहता था। तो ऐसे में संकेत, चेतावनी, मनोरंजन जैसी बातें हैं वह यहाँ पे महसूस की जा सकती है। आ, कुछ बुक्स है जिनको मैंने कहा कि आप पढ़ें तो अच्छा काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगा। हम कुछ प्रश्न है जो पुराने परीक्षा में आए हुए हैं, मैं फिलहाल तो आपको प्रश्न बता रहा हूँ, इनके उत्तर हम अगले वाले वीडियो में पढ़ेंगे। तकरीबन यह पचास के आसपास प्रश्न है, हम अगले वीडियो में इससे भी ज़्यादा प्रश्नों को हल कर सकेंगे, लेकिन हम इन प्रश्नों को देखें, इन प्रश्नों के उत्तर ढूंढने की कोशिश करें। इस स्लाइड में सात प्रश्न हैं, मैंने आपको इतना समय दिया, आप निश्चय ही पढ़ चुके हैं। अगला, इसमें भी लगभग सात प्रश्न हैं, सात प्रश्न आपको निश्चय ही मदद करेंगे। इसमें पांच प्रश्न हैं, ये सारे पुराने पेपर से लिए गए प्रश्न हैं, एज इट इज लिए गए प्रश्न हैं, और मैं पुराने परीक्षाओं में आए हुए ढेर सारे प्रश्नों पर अगले वीडियो में वार्ता करूंगा। आप निश्चय ही अगला वीडियो देखोगे तब आपको महसूस होगा कि हमने इस वीडियो में जो ऑथेंटिक बुक्स की मेहनत की है वह कितनी मेहनत आपकी सार्थक होती है। और आप इस वीडियो को पढ़ के निश्चय ही मैं कह रहा हूँ कि प्री हिस्टोरिक का कोई भी प्रश्न आ जाए तो इन दो वीडियो को, एक तो ये वीडियो और एक अगला प्रश्न वाला, आप आराम से कर लोगे। कुछ प्रश्न और है, छह प्रश्नों का कॉम्बिनेशन, इसमें भी इसमें भी छह प्रश्न हैं। यदि आप चाहें तो वीडियो को रोक कर और फिर प्रश्नों का उत्तर कर सकते हैं। आप, मैं चाहता हूं कि प्रत्येक प्रश्न का उत्तर कमेंट्स में लिखें। कमेंट्स में लिखने से मुझे यह पता चलेगा कि आपका उत्तर क्या आ रहा है। प्रश्न को शॉर्ट में लिख दें, जैसे प्रागैतिहासिक मानव ने बहुत कम रेखाओं में क्या व्यक्त किया, तो बहुत कम रेखाओं में लिख के और इनमें से जो भी ऑप्शन है वो लिख दे। ऐसे में मुझे ध्यान आएगा कि आपने कितनी मेहनत की है। उसके बाद मैं आपको व्यक्तिशः हर प्रश्न को हल करवाऊंगा, इस बात की गारंटी है। छह प्रश्न ये और है, इनको भी आप अच्छे से पढ़ें, हल करें। भीमबेटका की गुफाओं में यूनेस्को ने कब खोजी, मतलब लिया गया, यूनेस्को में कब लिया, इस तरीके का, या किस शैल चित्र की खोज कब हुई, मिर्जापुर से संबंधित प्रश्न ये यहाँ पर दिए हुए हैं। ये प्रश्न और है, देखिए मतलब आप कितने सारे प्रश्न मैंने यहाँ पर आपको दे दिए हैं, आप महसूस कर सकते हैं। आपने निश्चय ही इस वीडियो को देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको मज़ा आएगा। आप थोड़ा सा तसल्ली से इस पूरे वीडियो को देखना, प्रश्नों के उत्तर हल करना। मुझे प्रश्नों के उत्तर वापिस से इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में चाहिए। ऑल द बेस्ट. हम प्रश्नों को हल करेंगे, एक एक प्रश्न का उत्तर हल करेंगे और उनसे संबंधित बातों को भी देखेंगे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Thank you.